थिंकिंग थिंकिंग है क्या? Thinking consist of the cognitive manipulation दिमाग में जो मैनिपुलेशन हो रहे हैं of both information from the environment and the symbols stored in the long term memory. मतलब एक तो चीज़ें हमारे अंदर हैं, स्टोर हैं, और दूसरा इन्वायरमेंट से हम इंफॉर्मेशन ले रहे हैं, उन सब की जो प्रोसेसिंग हो रही है वो थिंकिंग है। इसमें मैनिपुलेशन हो रहा है, कॉग्निटिव मैनिपुलेशन, किस चीज़ का जो इन्फॉर्मेशन हमारे अंदर स्टोर्ड है और जो इन्फॉर्मेशन हम बाहर से ले रहे हैं, वो सब मिलके कुछ ना कुछ नया ही उसमें बन जा रहा है। मतलब जो पहले से इन्फॉर्मेशन है उसमें कुछ ना कुछ नया ऐड हो रहा है। Thinking is an implicit problem solving behaviour. Thinking किस लिए करते हैं हम? कि हमें एक प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन ढूंढना है, तो हम उसके ढूँढने के लिए थिंकिंग करते हैं कि क्या रास्ता बेटर होगा, क्या करना चाहिए। तो ये दिखाता है क्या है कि problem solving behaviour. Thinking does not occur randomly. देखो आप ऐसे ही नहीं सोच सकते। Instead occur in a context, मतलब कुछ ना कुछ सिचुएशन होगी, कोई ना कोई रिक्वायरमेंट होगी, कुछ ना कुछ होगा। मतलब आप ऐसे ही रैंडमली थिंकिंग नहीं कर सकते, कोई ना कोई कॉन्टेक्स्ट तो होगा ही, कोई ना कोई सिचुएशन होगी ही, कुछ ना कुछ तो इशू होगा ही, तो आप उसके बारे में सोचोगे। मतलब आपके दिमाग में थिंकिंग अचानक से ऐसे ही नहीं आ जाएगी, कोई ना कोई कॉन्टेक्स्ट आएगा, उसके ऊपर आप थिंकिंग करोगे। थिंकिंग एक प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोसेस है, तो मतलब कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व करनी है तो थिंकिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि सोचना पड़ेगा कि सबसे बेटर ऑप्शन क्या है या बेस्ट ऑप्शन क्या है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। Thinking is mental exploration for finding out the solution of a problem. किसके लिए हो रही है थिंकिंग? प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए। तो ये क्या करता है? एक्सप्लोर करता है कि सॉल्यूशन क्या बेटर होगा। तो थिंकिंग मतलब एक दिमाग का जो काम है, दिमाग एक्चुअली फोर ब्रेन का काम है ये, कि चीज़ों को मैनिपुलेट करना, सोचना, समझना और इस तरह से रखना कि जो हमारा प्रॉब्लम है, जो भी हम फेस कर रहे हैं, वो सॉर्ट आउट कर सकें। तो उसे सॉर्ट आउट करने का जो प्रोसेस होता है वो थिंकिंग है। मतलब डिसीजन लेने से पहले दिमाग में जितनी चीज़ चलते हैं, इसका क्या फ़ायदा होगा, क्या नुकसान होगा, ये सारे चीज़ें जो हम दिमाग में सोचते हैं, ये ही थिंकिंग है।